सो प्रीवियस लेक्चर में हमने जनरल एंट्री से स्टार्ट किया था और मैंने आपको एक जनरल एंट्री समझाई थी। बेसिकली एक जनरल एंट्री नहीं कहूँगा, मैंने एक कॉन्सेप्ट समझाया था आपको cost of goods sold as per US GAAP और वो परचेस का कॉन्सेप्ट। I guess आप सभी को वो कॉन्सेप्ट प्रॉपरली क्लियर हो गया होगा। और उसके बाद हमने गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल को डिस्कस किया था। सो, उसके बाद आगे बढ़ने जा रहे हैं हम। गोइंग कंसर्न के बाद हमने अक्रूअल कॉन्सेप्ट को भी थोड़ा सा डिस्कस किया था, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आपको काफी टेक्निकल पड़ जाता है। इवन कई चार्टर्ड अकाउंटेंट स्टूडेंट भी इस एक्रूअल कॉन्सेप्ट में थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं। They very much aware about accrual concepts like, but still कई बार एक पॉलिसी कंपनी की ऐसी होती है कि जिसके अकॉर्डिंग उनको थोड़ा सा डिफिकल्टीज आती, तो आज हम उस टेक्निकल पार्ट को डिस्कस करने जा रहे हैं। अच्छा, क्लास में कोई ऐसे स्टूडेंट बैठे हैं जिनको बिल्कुल बेसिक जनरल एंट्री नहीं आती? जरा raise their hand please, without any hesitation they can raise their hand कि सर हम तो बिल्कुल इसमें जीरो हैं जनरल एंट्री में। एक लिख रहे हैं पप्पू कुमार, ठीक है, और मतलब बाकी सब को आती है, मतलब out of 52 student one student है जो ये बोल रहे हैं कि सर हमें तो सब कुछ आती है, वन स्टूडेंट है, बाकी इनको नहीं आती। तो अब 51 को आती है, तो बेसिकली यहाँ बेसिक जनरल एंट्री तो नहीं बताने वाला हूं मैं आज। बेसिक जनरल ENTRIES को हम कभी और डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये सेकंड लेक्चर है और थर्टी लेक्चर में हमें बहुत सारी चीजों को पढ़ना है। तो आपको अक्रूअल कॉन्सेप्ट में पहले भी बहुत बार बता चुका हूं, लेकिन आज मैं आपको अक्रूड कॉन्सेप्ट में एक नई चीज बताने जा रहा हूं, और वो नई चीज है पॉलिसी ऑफ द कंपनी। अब पॉलिसी ऑफ द कंपनी क्या होती है सर, इसको थोड़ा सा समझे हम। पॉलिसी ऑफ द कंपनी का मतलब यह है कि कंपनी कोई भी एक्सपेंडिचर करती है तो उसको एक पेड अकाउंट में डाल देती। कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई सर, पेड अकाउंट में डाल दिया और वहाँ से एक्सपेंडिचर बुक कर रहे हैं। जैसे कंपनी ने एक अकाउंट बना लिया प्रीपेड अकाउंट, और फिर यहाँ से ट्रांसफर कर रहे हैं expenses अकाउंट।
कुछ थोड़ा बहुत क्लियरिटी हो रही है सर, आप क्या कहना चाह रहे हैं? हमने जो भी पेमेंट किया उसको हम प्रीपेड अकाउंट में डालेंगे और फिर वहां से ट्रांसफर करेंगे expenses अकाउंट। कितनों को ये बात थोड़ा बहुत समझ में आ गई? थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं, कि सर हमने इसको अभी हम केवल expenses के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। मैंने पहले भी शायद समझाया हुआ हो, आपने कोई मेरा लेक्चर रिकॉर्डिंग्स देखी हो, क्योंकि ये तो अलग से है। तो एग्जाम्पल के तौर पर हम लिखते हैं, हमने एक इंश्योरेंस पॉलिसी ली और वो पॉलिसी ली हमने थ्री ईयर की या एटीन मंथ की ले लेते हैं, ठीक है, और हमने उसका पेमेंट कर दिया ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर, और ये पॉलिसी हमने ली है फर्स्ट जुलाई को, और इस पॉलिसी का नाम है पॉलिसी ए, ठीक है, पॉलिसी ए के नाम हमने इसको दी। तो आप मुझे जरा जनरल एंट्री बताओ, कंपनी ने जनरल एंट्री क्या पे करी, पास करी होगी पहली प्रीपेड में डालते समय? ये दिमाग में आपके वर्ड क्लियर होना चाहिए, कंपनी ने क्या जनरल एंट्री पास करी होगी? हम्म? सिंपल सी बात है सर, कंपनी ने prepaid ex prepaid insurance account debit to cash ये कर दिया होगा। जी सर, कितना कर दिया होगा सर? अमाउंट के रूप में अगर हम डिस्कस करें सो ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब कंपनी की एक पॉलिसी है कि वो प्रीपेड से उस ड्यूरिंग the year expenses को ट्रांसफर करती है, जो करंट ईयर का expenses है वो प्रीपेड से ट्रांसफर करती है। तो बताइए कितना ट्रांसफर करना चाहिए जुलाई फर्स्ट में, मतलब जुलाई क्या पहले ईयर में, पहले ईयर में कितना ट्रांसफर कर देना चाहिए कंपनी को? तो सर ऑब्वियस सी बात है, अब हमारे पास एटीन मंथ की पॉलिसी है तो पहले पर मंथ का डेटा निकाल लें हम। Twenty four thousand divided by eighteen, तो अप्रोक्सीमेटली थर्टीन थाउजेंड वन ट्रिपल थ्री आ गया। राउंड फिगर में हम इसको one double three triple three ले लिया हमने, है ना। पहले साल का खर्चा कितना होगा? जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, छह महीने का। मल्टीप्लाई सिक्स कर देंगे तो sir one double three into six, तो अप्रोक्सीमेटली एट थाउजेंड ले लें। सेवन डबल नाइन एट तो पॉइंट थ्री थ्री था, तो एट थाउजेंड। अब जनरल एंट्री क्या पास होनी चाहिए? तो सर अब कंपनी को एंट्री पास करनी चाहिए इंश्योरेंस Expenses अकाउंट डेबिट, वो पास करना चाहिए एट थाउजेंड टू कैश या प्रीपेड टू प्रीपेड। बात समझ में आ गई? ये आपकी जनरल एंट्री हो गई ईयर वन। क्लियर है सभी को ये बात एज पर दी पॉलिसी? अब कई बच्चों का क्वेश्चन हो सकता है कि सर हम क्या ऐसी एंट्री नहीं कर सकते थे, Expenses अकाउंट डेबिट और प्रीपेड? देखिए सबसे पहले आप कोर्स को पढ़ रहे हैं अमेरिका के, यूएस, तो आपको यूएस GAAP में जैसा बोला गया है वैसा ही करना पड़ेगा। हम हमारे हिसाब से चेंज नहीं कर सकते, कंपनी की पॉलिसी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं ना। जब मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ पॉलिसी ऑफ द कंपनी, तो फिर वो कंपनी की पॉलिसी, आप अपनी पॉलिसी नहीं बना सकते कि Expenses में पहले डेबिट कर दिया। समझ गए बात? क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है? पॉलिसी ऑफ द कंपनी। जब आप कंपनी की पॉलिसी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं तो फिर अपना दिमाग ऐसा नहीं लगाना है कि सर हम इसमें एक्सपेंडिचर डेबिट कर दें या ये डेबिट कर दें। सो बात क्लियर हो गई आप सभी को? कोई डाउट किसी को इसमें? फर्स्ट ईयर में तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कंपनी ने सेकेंड ईयर में एक और पॉलिसी ले ली है, सेकेंड ईयर, उसका नाम है पॉलिसी बी, और वो कंपनी ने ले ली है थर्टी फर्स्ट मार्च को। ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च को जो पॉलिसी ली है वो ली है ट्वेल्व थाउजेंड की फॉर टू ईयर। आपके लिए एक असाइनमेंट है, सेकेंड ईयर में ओवरऑल जनरल एंट्री बताना है।
सेकेंड ईयर की जनरल, ये सेकंड पॉलिसी की भी और पॉलिसी ए की भी, एक कंबाइंड जर्नल एंट्री बताना। सेकेंड ईयर में हमने एक पॉलिसी ली ईयर टू की, ट्वेल्व थाउजेंड का पेमेंट कर दिया हमने। तो आपको एक कंबाइंड एंट्री बनाना है और ऐसे आधी अधूरी एंट्री नहीं लिखना है। चैट बॉक्स में लिखें तो चिपका दिया करो, वो चैट बॉक्स में स्क्रीन स्क्रीनशॉट अटैच हो जाता है। लिखिए, क्योंकि आप यहाँ पे सीखने आए। मैंने बोला इस, इस क्लास में आपका पार्टिसिपेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आएगा समझ। राज मिश्रा, राज मिश्रा अपन क्या ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएशन कर रखा है बेटा? अगर अपने को ये जनरल एंट्री नहीं आ रही है तो कहीं ना कहीं स्कूल में बड़ी दिक्कत थी अपने। अच्छा ट्वेल्थ में पास हैं आप, ओके, हाँ फिर तो दिक्कत आनी है, धीरे धीरे समझ में आएगी, पहले बेसिक क्लास आपको पढ़नी पड़ेगी। और अब कई बच्चों ने सीधे प्रीपेड टू बैंक लिख दिया। सो आपको ये ध्यान रखना है कि हमने सेकेंड ईयर में एक पॉलिसी ली है तो हमने यहाँ पर प्रीपेड तो लिख दिया, लेकिन वो सिर्फ बताना थोड़ी था, प्रीपेड तो कोई भी बता देता, प्रीपेड इंश्योरेंस। आपको तो अमाउंट बताना है खर्चे में कितना जाएगा, ये तो कोई भी बता देता, इस एंट्री की तो बात ही नहीं कर रहे थे हम। हम आपसे बात कर रहे थे कि पुराना जो अभी भी प्रीपेड में कितना पड़ा हुआ है पुराना बैलेंस, और पुराना बैलेंस को यह भी ध्यान रखना पड़ेगा कि वो पॉलिसी कितने साल की थी, अट्ठारह महीने की थी, एटीन मंथ की। तो पिछले साल कितने महीने एक्सपायर्ड हो चुके थे, छह महीने, मतलब पिछले साल का बारह तो खर्चा में जाएगा ही जाएगा। तो एक्सपेंसेस अकाउंट आपको बताना था।
Expenses अकाउंट में कितना जाएगा सर? सर सीधी बात है, ट्वेंटी फोर में से एट चला गया तो ये वाला तो Expenses में जाना ही जाना है, और इसका भी तो कुछ जाएगा कि नहीं जाएगा? इसका कितना जाएगा sir? Twelve thousand divided by twenty four करो तो पर मंथ कितना आता? फाइव हंड्रेड आता। और हमने पॉलिसी कब ली? थर्टी फर्स्ट मार्च को, मतलब इस साल का एक्सपेंडिचर कितना हो गया? नाइन मंथ का, मल्टीप्लाई नाइन कर दो, फोर्टी फाइव हंड्रेड हो गया। तो sir total sixteen thousand plus forty five hundred, two, two क्या? टू प्रीपेड एक्सपेंस। बात समझ में आई? कितने लोगों को पूरा क्लियर है? सर थर्टी फर्स्ट मार्च में टेन मंथ का कैसे होना चाहिए? अरे थर्टी फर्स्ट मार्च में जनवरी फरवरी मार्च तीन महीने खत्म हो गया तो नाइन मंथ होगा ना बेटा। थर्टी फर्स्ट मार्च क्लोज हो चुका है। कोई मैंने कैलकुलेशन में मिस्टेक तो नहीं कर दी? मुस्कान आपको कौन सा अमाउंट समझ में नहीं आया? वापस से पूछ लो, ये वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। कौन सा अमाउंट किसको समझ में नहीं आया? सर दोनों ईयर की अकाउंटिंग सिंपल थी। पहले ईयर आपने ट्वेंटी फोर थाउजेंड पेमेंट किया, पूरा शुरू से समझ लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। आपने इंश्योरेंस पॉलिसी ली ट्वेंटी फोर थाउजेंड, आपने उठा के एक अकाउंट, कंपनी की पॉलिसी क्या है, कंपनी जो भी पेमेंट करती है वो प्रीपेड अकाउंट में डेबिट कर देती। तो सर हमने प्रीपेड अकाउंट में ट्वेंटी फोर थाउजेंड डेबिट कर दिया कैश। यहां तक तो किसी को कोई जनरल एंट्री की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए सर, ये पेमेंट की एंट्री है। और पहले ईयर की पॉलिसी कितने महीने की ली है सर? अट्ठारह महीने की। और कब ली है? जुलाई में। तो जुलाई, एक जुलाई को ली तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, कितने महीने हो गए सर? छह महीने, सिक्स मंथ हुए ना। तो ये जो सिक्स मंथ है ये कहां पर जाना चाहिए? खर्चे में जाना चाहिए। तो पॉलिसी इटसेल्फ अट्ठारह महीने की थी, तो आपने क्या किया, twenty four thousand divided by eighteen into six, ये एट थाउजेंड को Expenses में डालना है। तो ये प्रीपेड से कम करके इंश्योरेंस Expenses में हमने डाल दी। तो अब अगर देखा जाए तो ट्वेंटी फोर माइनस एट, अभी भी प्रीपेड में कितना बैलेंस बचा हुआ है?
प्रीपेड का जो बैलेंस है वो अभी भी twenty four thousand minus eight thousand, अभी भी कितना बचा हुआ, सिक्सटीन थाउजेंड बैलेंस बचा हुआ। बात समझ में आती है ये वाली? यहां पर यूएस GAAP में मैं अगर अकाउंट्स क्लोजिंग की बात कर रहा हूं तो हमेशा थर्टी फर्स्ट दिसंबर ध्यान रखना, इंडियन हिसाब से नहीं सोचना है। अब जब हम सेकेंड ईयर में आए तो सेकेंड ईयर में हमने सेकेंड पॉलिसी ले ली, policy number two. Policy number two का टेन्योर अलग है, एक कंपनी बहुत सारी पॉलिसी ले सकती है ना, जरूरी थोड़ी कि एक एक पॉलिसी लेगी। तो अब हमने क्या किया, ट्वेल्व थाउजेंड का पेमेंट किया, तो हमने सीधे पेमेंट अकाउंट में, क्यों कंपनी की पॉलिसी क्या है, कंपनी प्रीपेड में डाल देती है, तो कंपनी ने पेमेंट किया ट्वेल्व थाउजेंड टू कैश या बैंक, जो भी लिखना है आपको। अब इस पॉलिसी का एक्सपेंडिचर करंट ईयर में कितना बुक होना चाहिए, मैं आपसे पूछता हूं। तो सर अगर मार्च को लिया है तो इस पॉलिसी का पीरियड हुआ नाइन मंथ, इस साल को बिलोंग करता है। तो हमने क्या किया, हमने कुछ भी नहीं किया, twelve thousand divided by twenty four, और इस साल में कितने ईयर मंथ होते हैं, नाइन मंथ, नाइन्थ मंथ का एक्सपेंडिचर ये पैंतालीस सौ निकाला। तो ये तो इस पॉलिसी का है। और पिछली पॉलिसी का जो टेन्योर था वो अट्ठारह महीने का था, तो लास्ट ईयर में छह महीने बुक हो गए, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो अभी भी बारह महीने मतलब नेक्स्ट ईयर का, तो अट्ठारह में चौबीस में से आठ का खर्चा प्रीवियस ईयर डाल दिया, तो सोलह का खर्चा इस साल और ये वाला खर्चा इस साल, तो सोलह प्लस पैंतालीस सौ। चलिए एग्जामिनर आपसे पूछेगा सेकेंड ईयर में प्रीपेड आउटस्टैंड, प्रीपेड का बैलेंस कितना होगा, कितना बताओगे प्रीपेड का बैलेंस, कौन बताएगा? तो सर सीधा गणित है, लास्ट ईयर सोलह हजार का था ना, इस साल अपन ने बारह हजार डाल दिए, कितना हुआ अट्ठाईस, अट्ठाईस में से खर्चा कितना बुक कर लिया, बीस पांच सौ माइनस कर, तो बस सेवेंटी फाइव। बात समझ में आ गई? आइए सभी को ये बात समझ में आ जाना चाहिए, बिल्कुल सिंपल तरीके से दो साल की डिफरेंट। क्या आपने ऐसी इंडिया में अकाउंटिंग सोची थी? हम्म सर ऐसा सेम कॉन्सेप्ट क्या एक्रूअल इनकम एक्रूअल एक्सपेंसेस बिल्कुल हो सकता है।
आयुष चतुर्वेदी पूछ रहे sir twelve thousand minus forty five hundred भी सेवेंटी फाइव हंड्रेड वो भी कर सकते हैं। हाँ वो भी कर सकते हैं, पर मैंने उसमें ओपनिंग बैलेंस को भी कंसीडर कर लिया। मैंने उसमें ओपनिंग बैलेंस को भी कंसीडर किया कि मैंने ये बोला ना लास्ट ईयर का सोलह बचा हुआ उसमें बारह प्लस किया तो अट्ठाईस, अट्ठाईस में से जितना खर्चा बुक कर दिया। तो इस तरीके से आपको Expenses की अकाउंटिंग भी समझ में आनी चाहिए। बात समझ में आई? अब इसी क्वेश्चन को मैं आपको एक असाइनमेंट अभी की और दे रहा हूं क्योंकि ये काफी टेक्निकल पॉइंट है, इसके ऊपर मैंने तीन लेक्चर सोचा हुआ है। बिल्कुल क्वेश्चन में कंपनी की पॉलिसी गिवन होगी। अब मैं आपको एक और सेम काइंड ऑफ एग्जांपल दे रहा हूं। कंपनी ने एक प्रॉपर्टी ली है रेंट पे, प्रॉपर्टी, और कंपनी की वही पॉलिसी की कंपनी प्रीपेड अकाउंट में डेबिट कर देती है। प्रीपेड अकाउंट में क्या कर देती है, चार्ज कर देती है। ठीक है, लेट से कंपनी ने फर्स्ट जुलाई को रेंट लिया है और थाउजेंड डॉलर पर मंथ है रेंट। कंपनी ने सीधे लमसम पेमेंट कर दिया फोर्टी फाइव हंड्रेड डॉलर। ठीक है, और कंपनी की सीधे पॉलिसी है फर्स्ट जुलाई को पेमेंट की। ये था ईयर वन। आप लोगों का एक टास्क है अभी के अभी, ईयर टू, कंपनी ने जो रेंट पेड किया है फिर एक पेमेंट कर दिया कंपनी ने सोलह हजार। Pass journal entries in both the year. अगर आपने ये कर लिया तो आप इंटेलिजेंट हो चुके हो। और मुझे इसका आंसर मेरे मेल पे चाहिए, एक्सेल पे। This is your live assignment. Pass journal entry in both the year. I will not say any word. मैं आपकी जर्नल एंट्री को अपने मेल पर चाहता हूं राइट नाउ। मेरा मेल आईडी आपके पास होगा, नहीं है? चलो लिख लीजिए।
इस पे मुझे मेल करो पूरी प्रॉपर, क्योंकि अगर आज आपने ये कर लिया तो आप कुछ लेवल पे हो, नहीं तो आपके साथ मुझे एक दो घंटे एक्स्ट्रा काम और करना पड़ेगा। हमने पॉलिसी क्या बनाई है, जो भी पेमेंट करते हैं वो हम प्रीपेड रेंट में डाल देते हैं। तो हमने सर पेमेंट के टाइम क्या एंट्री करी होगी ये बता दो आप मुझे। पेमेंट के time prepaid rent account debit to cash कर दी होगी, इसमें किसी को कोई डाउट? अब मुझे बताओ पहले साल का रेंट expenses कितना, बस इतना बता दो मुझे। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, पहले साल का expenses कितना बुक होना चाहिए? सिक्स थाउजेंड बुक होना चाहिए। बात सबको समझ में आती है कि नहीं आती है? सर खर्चा थाउजेंड डॉलर पर मंथ है, हमने एक जुलाई को प्रॉपर्टी ले ली है तो जुलाई से दिसंबर तक सिक्स मंथ होते हैं, तो हमारे हिसाब से खर्चा जो रेंट expenses है अकाउंट डेबिट, कई बच्चों ने बारह हजार लिख दिया इसको, सिक्स थाउजेंड होगा। कितना प्रीपेड से उठा लें सर? प्रीपेड से फोर्टी फाइव हंड्रेड उठा लो। और अभी भी क्या बाकी कुछ पेमेंट किया है? बाकी क्या है, किस नाम से जानते हो उसको आप, किस नाम से जानते हो? यूएस GAAP में उसका नाम कुछ और है, अक्रूड रेंट। ये थी पहले साल की एंट्री, फर्स्ट ईयर। चलिए सेकेंड ईयर की जनरल एंट्री। अब सेकेंड ईयर में सर हमने बोला हमने सिक्सटीन थाउजेंड पे कर दिया, तो हमारा तो एक पॉलिसी है, prepaid expenses account debit sixteen thousand to cash. हम तो ये एंट्री कर देते हैं जैसे ही पेमेंट होता है। अब मुझे बताओ सेकेंड ईयर का एक्चुअल एक्सपेंडिचर कितना है? एक्चुअल एक्सपेंडिचर सर सिंपल सी बात है, पिछले अगला साल तो पूरा साल भर ऑक्यूपाइड है, तो थाउजेंड डॉलर के हिसाब से बारह हजार। तो सर रेंट expenses तो अकाउंट डेबिट पूरा का पूरा ट्वेल्व थाउजेंड हो गया। टू टू क्या करें? अब जो अमाउंट आपका प्रीपेड में पड़ा हुआ था, अभी भी प्रीपेड में कितना पड़ा? देखो पिछले साल जो फोर्टी फाइव हंड्रेड डाला था वो फोर्टी फाइव क्रेडिट से खत्म हो गया, यही वाला पड़ा है, तो प्रीपेड अभी भी कितना उठाना पड़ेगा? अब जो एक्स्ट्रा, ये क्या ये लास्ट ईयर का हमने पंद्रह सौ पे नहीं किया होगा इस साल, तो ये भी तो डेबिट होगा कि नहीं होगा? कितनों को ये बात समझ में आ गई कि यस सर वो जो लास्ट ईयर का अक्रूड रेंट था जो आउटस्टैंडिंग था वो भी आपने पे किया होगा। तो अब आपने प्रीपेड से इस साल का बारह हजार ट्रांसफर किया और पिछले साल का पंद्रह सौ पेमेंट किया, तो आपने यहाँ पे थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड को एडजस्टमेंट किया। अभी भी आपके प्रीपेड में कितना अमाउंट बैलेंस है? तो सर अभी भी हमारे प्रीपेड में sixteen thousand minus thirteen thousand five hundred, पच्चीस सौ का बैलेंस अभी भी आ रहा है। बात समझ में आई या नहीं बताइए? कंपनी की पॉलिसी समझ में आ गई आपको? क्या सेकेंड ईयर में कुछ आउटस्टैंडिंग बचेगा? क्या कोई सेकेंड ईयर में आउटस्टैंडिंग है? कुछ भी आउटस्टैंडिंग नहीं। बताइए Expenses की पूरी अकाउंटिंग आ गई कि नहीं आ गई आप? This is all about expenses accounting, इसके बियॉन्ड कुछ भी नहीं है। अब मेरे को आपने एक काम और करके देना है, एक लेजर बना के देना है आपने मुझे। This is your assignment for next ten minutes. चलो नेक्स्ट टेन मिनट्स का नहीं, आप होमवर्क में इसको मुझे भेजना। आपको इस क्वेश्चन का सारे लेजर बना के मुझे पहुंचाना है, ये वाले, ये असाइनमेंट है आप लेजर। और आप ये समझिए कि अगर आप uscpa कर रहे हैं तो आपके लिए जर्नल एंट्री को समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कंपेरेटिवली सीएमए वाले स्टूडेंट। सीएमए वाले स्टूडेंट को क्या समझना जरूरी है सर? सीएमए वाले स्टूडेंट से they will not ask journal entry, but they will definitely ask कि बैलेंस प्रीपेड में कितना बचा होगा। They will ask the calculation part.
वो आपसे जनरल एंट्री नहीं करवाएँगे। uscma के एग्जाम में वो आपसे ये पूछ सकते हैं कि प्रीपेड में कितना बचा होगा। आप क्या आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि प्रीपेड में कितना बचा होगा? तो सर कितना आसान काम था। सेकेंड ईयर में हमने सोलह हजार का पेमेंट किया है, करंट ईयर का जो खर्चा है वो बारह है, और लास्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग हमने पंद्रह सौ पेमेंट किया है, तो बैलेंस बचा ट्वेंटी फाइव। तो आपको ये तो निकालते आ जाएगा, लेकिन आपको हर ट्रांजेक्शन का इफेक्ट अच्छे से समझ में आना चाहिए। क्या आज के बाद Expenses Accounting में आपको कोई दिक्कत आएगी? This is called expenses accounting. ये थी expenses accounting as per US GAAP. uscpa में लेजर इंपॉर्टेंट है क्या? नहीं, लेजर आपको एग्जाम में बनाने के लिए नहीं पूछे जाते, लेकिन क्या होता हर चीज बनानी हो इस कारण नहीं आनी चाहिए, सब कुछ आता हो तो कुछ उससे फिगर निकल आते। अब आप बोलोगे सर ये नहीं पूछते तो हम ये नहीं पढ़ेंगे, ऐसा नहीं होता। They will not ask you to prepare ledger, but definitely they will ask you journal entry hundred percent. There are hundred percent chance कि आपसे जनरल ENTRIES पूछी जा सकती है, और जनरल एंट्री तो पूछने के बहुत ही ज्यादा संभावना है इस टाइप की general entries. And in coming chapter simulation you will definitely see these kind of questions. अब यहाँ पर सर हम आउटस्टैंडिंग वर्ड यूज कर रहे हैं, सर हम लोग आउट, आप लोग आउटस्टैंडिंग कर रहे हैं तो ध्यान रखिए outstanding and outstanding and accrued expenses is the similar word. लेकिन ये जो आउटस्टैंडिंग Expenses है ये इंडिया में यूज किया जाता है, नॉट इन USA. वहां पर इसको अक्रूड Expenses के नाम से ही क्या है जाना चाहिए। सर सेकेंड ईयर में प्रीपेड अकाउंट सिक्सटीन थाउजेंड से क्रेडिट कर सकते हैं क्या? अब एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर यहाँ पे हम सिक्सटीन थाउजेंड से क्रेडिट कर दें। चलिए नीतीश कुमार तुमने पूछा है कि सिक्सटीन से क्रेडिट कर देंगे तो क्या नुकसान होगा, चलो कौन बताएगा, बताइए बेटा। अगर अपन सिक्सटीन थाउजेंड से क्रेडिट कर देंगे तो प्रीपेड तो पूरा का पूरा खाली हो जाएगा, तो अभी भी तो प्रीपेड में पच्चीस सौ बचा, फिर क्या करोगे, डेबिट क्या करोगे? तो सर प्रीपेड वापस से डेबिट कर देंगे, कई बच्चे बोल रहे हैं। अरे तो फिर प्रीपेड वापस से अगर डेबिट कर दोगे तो मतलब क्या निकला? हमें यही तो पता करना है कि अभी भी प्रीपेड का बैलेंस कितना है, स्टिल हमारे पास twenty five hundred. This is called accounting. आपको एक अच्छा अकाउंटेंट बनना ही पड़ेगा।
और अगर हमने यहाँ पर सोलह हजार पांच सौ पूरा क्रेडिट कर दिया तो फिर Expenses ढाई हजार से ज्यादा हो जाएगा, फिर आपके Expenses fourteen thousand five hundred book करोगे। और अगर आप ऐसा कर लोगे तो गलत नहीं होगा, क्योंकि आपका rent thousand dollar per month है इंटू ट्वेल्व, वो तो बारह हजार है, तो आप उसको फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड क्यों बुक करोगे? बात क्लियर हो गई या नहीं हो गई? डाउट क्लियर हो गया नीतीश सर? क्वेश्चन में पॉलिसी के अकॉर्डिंग बोला होगा, ये अज्यूम करें 200% क्वेश्चन में पॉलिसी के बारे में बोला होगा, डायरेक्ट जैसे मैं बोलता हूं वैसे नहीं बोला होगा। क्वेश्चन में आपको ये लाइन कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएगी, policy as per the policy company, मतलब थोड़ा घुमा फिरा के देखना आप अभी जब आने वाले समय में सिमुलेशंस करेंगे तो you will see the simulation such kind of. बढ़िया लगा कि नहीं, मजा आया कि नहीं आपको, तो ये बताओ सबसे पहले। मजा जरूर आना चाहिए कि सर बड़ा डिफरेंट चीज सीखी है। इसलिए तो मैं बोल रहा हूं अगर कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट भी इस वीडियो को देख रहा होगा तो वो भी बोलेगा यस सर, यहाँ तो अकाउंटिंग का कंसेप्ट ही डिफरेंस है। तो welcome to the US accounting world. और अभी आप सोचिए, आपने केवल दो घंटे पढ़े, only two hours, two hours भी नहीं पढ़ा अभी, और आप क्या क्या नई चीजें सीख गए हो जो कि आपको मेन क्लास में नहीं समझाई जा सकती, क्योंकि फिर उसमें समय लगते जाएगा। एक ही यूनिट को पढ़ाने में हम पच्चीस तीस घंटे तो नहीं ख-, खर्च कर सकते ना, तो वो हमारा साइमल्टेनियसली अलग चल रहा है मेन क्लासेस, और ये हमारे फंडामेंटल्स जो हैं वो अलग से चल रहे हैं। अब जो बच्चे यूनिट वन में, CPA वाले जो यूनिट वन में पढ़ रहे थे, वहां पर इनकी, उन, आपको हेल्प मिलेगी सिमुलेशंस करने में। मैंने आपको कल एक टारगेट दिया था, बहुत सारे बच्चों का तो मेरे को आ गया है, बहुत सारे बच्चों का नहीं आया है। तो वो क्यों नहीं आया है वो आज डिस्कस करूंगा क्लास में। मैं एक घंटे बाद क्लास है ही, ऑलमोस्ट साढ़े छह बजे होती है ना तो। तो अब आपको थोड़ी सी बेसिक्स बातें और बता देते हैं। अक्रूड Expenses, अक्रूड इनकम, इसका एक ऑलरेडी लेक्चर में आज एलएमएस में भी डाल दूंगा, जिससे आपको इसकी अकाउंटिंग और भी डिटेल समझ में आ जाए। वैसे मैं CPA वालों स्टूडेंट के लिए तो उनके मेन एलएमएस में डाल चुका हूं, बट ये थर्टी लेक्चर में भी उसको डाल दूं। अच्छा, इस पर्टिकुलर पॉइंट में किसी को कोई डाउट इस पूरी अकाउंटिंग में? हमने दोनों साल की अकाउंटिंग को डिटेल में समझ लिया।
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अक्रूअल कॉन्सेप्ट को हमने पूरी तरीके से समझ लिया है। अब एक कॉन्सेप्ट होता है कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल। कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल का यह मतलब होता है कि अगर आप अपने अकाउंट्स को प्रिपेयर कर रहे हो तो उसमें कंसिस्टेंसी फॉलो करनी पड़ेगी। मतलब जैसे आप एक साल अपने स्टॉक का वैल्यूएशन फीफो से करते हो तो नेक्स्ट ईयर जरूरी नहीं कि आपने लीफो को बदल देना है। मतलब आपको ईयर बाय ईयर क्या करना पड़ेगा, ईयर बाय ईयर क्या करना पड़ेगा, पॉलिसी को कंसिस्टेंटली फॉलो करना पड़ेगा। मतलब आपको हर साल एक ही पॉलिसी को क्या करना है, फॉलो करना है। This is called consistency. जैसे आप डेप्रिसिएशन लगाते हो तो लास्ट ईयर आपने एसएलएम लगाया तो नेक्स्ट ईयर भी एसएलएम लगाओगे, उसके नेक्स्ट ईयर भी एसएलएम लगाओगे। तो ये है कंसिस्टेंसी पॉलिसी Accounting principle. तो ये थ्योरी में पूछ ले सकते हैं। इकोनॉमिक एंटिटी कौन बताएगा? इकोनॉमिक एंटिटी का कौन सा? इलेवन क्लास में पढ़कर आ रहे हैं, कोई भी क्लास का स्टूडेंट ये नहीं बोल सकता कि सर हमको हमको बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट नहीं पता है। क्या होता है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट? लिखो जरा एक एक लाइन। यार मैं तो सीबीएसई वाले बच्चों को बहुत इंटेलिजेंट समझता था पहले, पहले समझता था, फिर समझता तो मैं खैर मैं पहले भी नहीं था। सीबीएसई वाले बच्चे 98 लेकर आते थे और किसी जमाने में मैं सीए फाउंडेशन उनको पढ़ाता था तो उनसे जनरल एंट्री भी नहीं आती थी, पता नहीं सीबीएसई में 98 कैसे ले आते थे वो। हम्म, सीए फाउंडेशन पढ़ाता था किसी जमाने में मैं, सीपीटी। बेटा इकोनॉमिक एंटिटी प्रिंसिपल मतलब बिजनेसमैन और बिजनेस दोनों एक सेपरेट पर्सन माने जाते हैं, और हम जो अकाउंटिंग करते हैं वो बिजनेसमैन की नहीं करते, बिजनेस की करते हैं। इसीलिए जब बिजनेस में जब ऑनर कैपिटल लगाता है तो उसको बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से एज ए लायबिलिटी माना जाता है। एक सेपरेट लीगल एंटिटी कॉन्सेप्ट होता है जो आप इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं। तीसरा एक प्रिंसिपल होता है कंजर्वेटिव प्रिंसिपल, वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको प्रूडेंस भी बोला जाता है। किसको पता प्रूडेंस? मैंने आपको पढ़ने के लिए दिया है वैसे। प्रूडेंस मतलब आप कंजर्वेटिव अप्रोच के अकॉर्डिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं। आप प्रोबेबल लॉसेस को तो बुक कर लेते हैं बट एंटिसिपेटेड प्रॉफिट को क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। या एंटिसिपेटेड लॉसेस को आप क्या करना है, रिकॉर्ड कर लेना है, लेकिन आप जो प्रोबेबल प्रॉफिट्स होने वाला है उसको आप इग्नोर करते हैं। तो ये पढ़ने के लिए मैंने आपको दिया है, जितना रिलेवेंट इसमें नहीं है, लेकिन ये बैलेंस शीट डेट के एडजस्टमेंट आपको बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। और इस बात के लिए मैं ऑलरेडी आपको लेक्चर एलएमएस में दे चुका हूं, क्योंकि सुपर थर्टी क्लास का मतलब एवरीथिंग इन लाइव नहीं है, कुछ उसकी रिकॉर्डिंग्स भी मिलेगी।
तो I guess आप लोगों ने देख लिया होगा, वो देख लिया कि नहीं देख लिया कि मैंने आपको वीडियोस भेजे हुए हैं, accrued, prepaid, unearned income LMS में मैंने अपलोड किए हुए हैं, देख लिए ना आपने? प्रूडेंस वाला समझ में नहीं आया। मुस्कान जी पूछ रहे हैं sir what is the meaning of prudence. चलिए बताते हैं, विद एग्जाम्पल ही बताते हैं। प्रूडेंस, अब आप खुद बताना मुझे, आपने एक स्टॉक खरीदा, स्टॉक बाय किया, इन्वेंट्री कॉस्ट, उसकी कॉस्ट थी फिफ्टी थाउजेंड और उसकी एनआरवी हो गई, एनआरवी मतलब net realisable value, let से फिफ्टी फोर थाउजेंड। मुझे बताइए मुस्कान, बैलेंस शीट में जब आप अपनी बैलेंस शीट में स्टॉक का वैल्यू कितने पे लिखने वाले हैं, कौन बताएगा? सभी आंसर दो, सभी लोग, सिक्सटी थाउजेंड या फिफ्टी फोर थाउजेंड। तो सर प्रूडेंस कॉन्सेप्ट बोलता है कि एंटिसिपेटेड लॉसेस को बुक कर लो, मतलब आप क्या करोगे, एंटिसिपेटेड लॉसेस बताइए, यहाँ पे सिक्स थाउजेंड का लॉस हो रहा है कि नहीं हो रहा है आपको? ये लॉस एंटिसिपेटेड है कि नहीं? जो माल आपने खरीदा था सिक्सटी थाउजेंड का, आज उसकी वैल्यू होगी फिफ्टी फोर थाउजेंड। तो आप अपनी बैलेंस शीट में या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में स्टॉक को फिफ्टी फोर थाउजेंड पे लिखोगे, क्योंकि अब वो जो माल है वो सिक्सटी थाउजेंड का नहीं बिकेगा, वो फिफ्टी थाउजेंड का। तो आपने अपनी बुक में अपनी सिक्सटी थाउजेंड की इन्वेंट्री को फिफ्टी फोर पर रिकॉर्ड कर लिया, मतलब आपने एंटिसिपेटेड कर लिया कि हमको छह हजार लॉस होने वाला है। तो कंजर्वेटिव अप्रोच या प्रूडेंस अप्रोच बोलती है कि एंटिसिपेटेड लॉस को आज ही रिकॉर्ड कर लो। Am I clear to all of you? अब क्वेश्चन ये आता है, अगर इस मार्केट में इसकी वैल्यू सिक्सटी सिक्स थाउजेंड हो जाती तो कितने पे रिकॉर्ड करते हैं स्टॉक को? अभी फिर मैं प्रोविजन का मतलब भी समझाऊँगा आपको, कई बोल रहे सर इसका प्रोविजन बनाना पड़ेगा क्या? तो सर यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिक्सटी पे रिकॉर्ड करेंगे। बताइए क्यों? क्योंकि मैंने क्या बोला, जो फ्यूचर में प्रॉफिट होने वाला है उसको क्या करना है सर, जो सिक्सटी की चीज थी वो सिक्सटी सिक्स हो गई, स्टिल हम उसको सिक्सटी पे ही लेने दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम एंटिसिपेटेड प्रॉफिट, जो फ्यूचर में प्रॉफिट होने वाला है उसको क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। यही कॉन्सेप्ट क्या है, कंजर्वेटिव कॉन्सेप्ट। अब एक स्टूडेंट ने पूछा कि सर ये सिक्सटी की चीज आपने जो फिफ्टी फोर बताई थी, ये हमें छह हजार इसका कोई प्रोविजन बनाना चाहिए क्या लॉस का? अब ये बड़ा एक टेक्निकल क्वेश्चन पूछ लिया है, वैसे तो बहुत टेक्निकल नहीं, बहुत सिंपल सी बात है, लेकिन हो सकता है आप लोगों के लिए टेक्निकल हो। और अगर मैं यहाँ पर ये बोलूं कि ये लॉस ऑटोमेटिक बुक हो जाएगा, you don't need to recognise any provision, तो कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई कि सर हमें कोई हमें कुछ रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है? ये बात समझना बहुत जरूरी है। क्या इसके लिए कोई अनरियलाइज लॉस का प्रोविजन बना लें? कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई कि ऑटोमेटिकली बुक हो जाता है? चलो मैं एग्जांपल लेके समझाता हूं, अब फिर मुझे आपको ट्रेडिंग अकाउंट समझाना पड़ेगा। आपने फाइव लाख का गुड्स बाय किया, ठीक है, उसका फिफ्टी परसेंट सोल्ड कर दिया, और जो फिफ्टी परसेंट सोल्ड किया है वो सिक्स लाख में वो किया। बताओ बैलेंस कितना बचा अभी आपके पास स्टॉक? बैलेंस कितना बचा इतना तो बता ही दोगे, ढाई लाख बचा है। ये कॉस्ट टू फिफ्टी की बची है, इसकी एनआरवी हो गई है मार्केट में लेट से टू फोर्टी। जरा मुझे ग्रॉस प्रॉफिट बताओ सभी लोग, कैलकुलेट शुरू हो जाओ आप लोग, ग्रॉस प्रॉफिट बताना है आप लोगों को, लिखते जाओ आपको जो लगता है ग्रॉस प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट पूछा है, पूरा क्वेश्चन ध्यान से देख लेना, नहीं तो बाद में मत बोला हमने सर ये नहीं पढ़ा, हमने वो नहीं पढ़ा, हमने छह लाख नहीं पढ़ा। हमने बोला था गुड्स पचास परसेंट माल बेचा है छह लाख में, और कई बच्चे बोल रहे सर क्या ये अनरियलाइज लॉस है। सारी बातों का डिस्कशन करेंगे। चलो कई बच्चों का तीन लाख लॉ, अब आपको मुझे ट्रेडिंग अकाउंट बनाना सिखाना पड़ेगा। बचपन में बनाया होगा आपने ऐसे, बचपन मतलब इलेवन क्लास में, अमाउंट यहाँ लिखते थे आप ओपनिंग स्टॉक जो हमारे केस में जीरो है, ठीक है। यहाँ लिखते थे आप परचेस, कितना लिखा परचेस यहाँ पे, कितना लिखूं, फाइव लाख लिख दूं? यहाँ लिखोगे सेल्स, कितनी लिखना है मुझे सेल्स, छह लाख लिखना है ना, ठीक है सर सिक्स लाख लिख दो। क्लोजिंग स्टॉक कितना लिखें, टू लाख फोर्टी था। ग्रॉस प्रॉफिट कितना हुआ, तो six lakh plus two forty हो गया एट फोर्टी, मतलब थ्री फोर्टी। कितने लोगों का तीन लाख चालीस हजार आंसर आ रहा था, जरा वो हैंड रेस करो पहले। कई लोगों का यही नहीं आ रहा था, तीन चालीस, ढाई लाख, कलविंदर ढाई लाख, ठक्कर ईशा ढाई लाख, थ्री लाख निकुंज। ग्रॉस प्रॉफिट तीन लाख चालीस हजार में क्या दिक्कत थी आप लोगों को? अब मुझे बताओ यहाँ पर ऑटोमेटिकली वो लॉस बुक कर लिया कि नहीं हमने? कितनों को बात समझ में आ गई कि हाँ सर वो ऑटोमेटिक लॉस बुक हो चुका है, सर हमको तो दिख ही नहीं रहा है। कई लोगों को नहीं दिख रहा होगा वो लॉस, कितनों को नहीं दिख रहा है, कितनों को वो लॉस नहीं दिख रहा है, वो हैंड रेज करते हैं सर हमको दिख ही नहीं रहा, हम तो कोशिश कर रहे हैं, हमको दिख नहीं रहा। फिर मैं थोड़ी देर बाद आपको दिखा दूंगा। दिखाऊं वो लॉस कि नहीं दिखाऊं, कि दिख गया आप लोगों को? कितने लोगों को दिख गया? अब अगर मान के चलो ये दो लाख पचास हजार के गुड्स की वैल्यू दो चालीस नहीं होती, ढाई लाख की होती, तो मैं यहाँ पे कितना लिखता? तो मेरा जीपी ऑलरेडी कितना बढ़ जाता है यहाँ पे, कितना होता जीपी? तीन पचास होता कि नहीं होता? लेकिन क्योंकि मेरा स्टॉक की वैल्यू मैंने कितनी लिखी, दो चालीस, तो मेरा जीपी यहाँ पे कितना हो गया? तो वो जो लॉस था इस जीपी को ऑलरेडी कम करके नेट ऑफ बुक हो चुका है। That's why मैंने बोला अलग से कोई प्रोविजन बनाने की जरूरत नहीं। बात समझ में आती है सर? अगर हम Cost of Goods Sold से करते, जो कल मैंने आपको तरीका बताया था यूएस GAAP के अकॉर्डिंग, कल मैंने आपको कल के लेक्चर में आपको मैंने बताया था सेल्स लिखना पड़ेगी सर यहाँ पे, सेल्स तो सर वही है सिक्स लाख, COGS कितनी होगी यहाँ पे? तो COGS का फॉर्मूला है opening stock plus purchase minus closing is equal to COGS आता है ना, वो तो हमने लिख ही लिया। तो सर ओपनिंग स्टॉक तो जीरो है, परचेस कितनी है? परचेस सर आपने पांच लाख लिखी है, माइनस क्लोजिंग कितना लिखना है यहाँ पे? टू फोर्टी लिखना है। तो COGS आ गया टू सिक्सटी, तो छह लाख में से दो साठ घटा दो, ग्रॉस प्रॉफिट थ्री सिक्सटी, सॉरी आ गया। दोनों में फर्क समझ में आया कि नहीं आया? एनआरवी नेट रियलाइज वैल्यू और एनआरवी का मतलब होता है कि हम इस गुड्स को दो लाख चालीस हजार में बेच सकते हैं। अभी आप आने वाले समय में पढ़ेंगे एनआरवी। एनआरवी का मतलब है नेट रियलाइजेबल वैल्यू। तो जब कभी भी हम क्लोजिंग स्टॉक को बुक करते हैं उसकी कॉस्ट और एनआरवी which ever is lower पे बुक करते हैं। This is called the conservative approach, prudence concept. और इस प्रूडेंट प्रूडेंस कॉन्सेप्ट के कारण हमने एंटिसिपेटेड लॉस को आज ही बुक कर लिया, अगर आप देखो तो। तो ये आपका इंडियन स्टाइल का ट्रेडिंग, ये आपका यूएस GAAP के अकाउंट के अकॉर्डिंग। तो आपको ये नहीं सोचना है कि यूएस में ट्रेडिंग अकाउंट नहीं बनता है। अगला क्वेश्चन आता है कि सर नेक्स्ट ईयर हमारी कॉस्टिंग क्या होगी? ओपनिंग स्टॉक, तो ऑब्वियसली बात है अगर हमने इस साल टू फोर्टी लिखा है तो ओपनिंग स्टॉक भी हमारा क्या होगा? टू फोर्टी ही होगा, टू फोर्टी नेक्स्ट ईयर भी। बात समझ में आ गई सभी को? क्लियर है? कोई दिक्कत इसमें? आयुष चतुर्वेदी पूछ रहे हैं कि सर क्या हम अक्रूड रेंट की जगह आउटस्टैंडिंग लिख सकते हैं? एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, टेंशन मत लो। सर एनआरवी और फेयर मार्केट वैल्यू सेम है क्या? नहीं। अब एक स्टूडेंट ने पूछा सर फेयर वैल्यू और एनआरवी सेम है क्या? नहीं। एक होती है फेयर वैल्यू और फेयर वैल्यू में से हम लेस कर दें डिस्पोजल कॉस्ट, या जिसको Selling कॉस्ट बोलते हैं। जैसे लेट से आपके पास गुड्स पड़ा हुआ है, आपको लगता है उसकी फेयर मार्केट वैल्यू एट्टी थाउजेंड है, लेकिन एक दलाल बोलता है कि मैं मार्केट में अस्सी में तो बिकवा दूंगा, लेकिन मेरी दो परसेंट कमीशन है। तो यहाँ पे एनआरवी कितनी हो गई, जल्दी बताओ। तो सर एट्टी थाउजेंड का नाइन्टी एट परसेंट कर दूं, बात समझ में आती है? तो आज आपने क्या सीखा, आज के लेक्चर का कुछ कंक्लूजन, कुछ सीखना बहुत जरूरी है। अमिताभ बच्चन का डायलॉग है ना, सीखना बंद तो जीतना बंद, केबीसी कौन बनेगा करोड़पति। लेकिन शाहरुख खान ने उसको केबीसी ने केबीसी नहीं बोला था, उसने बोला था जिंदगी में सक्सेस चाहिए तो K for knowledge, B for believe और सी फॉर करेज। तो आज आपको अपने नॉलेज के ऊपर बिलीव करना होगा और फिर करेज होकर एग्जाम देनी पड़ेगी, तब जाके आप क्या बनेंगे, या तो CPA बनेंगे या uscma में। हाँ बिल्कुल यूज कर सकते हैं राज मिश्रा कैलकुलेटर। तो क्या आज की डेट में क्या इनपुट्स लेकर जा रहे हैं कि सर आज के बाद हमको as per the accounting policy of the company expenses की अकाउंटिंग आ गई। आज आपने बहुत इंपॉर्टेंट चीज सीखी है, आपके दिमाग में भी तो ये होना चाहिए कि अब जब कभी भी हम क्वेश्चन सॉल्व करने जाएंगे हमारी मेन क्लासेस में, तो हमारे दिमाग में एक चीज होगी कि अगर कंपनी ने प्रीपेड में उसको डेबिट कर दिया तो प्रीपेड से हमें बाय हमें प्रीपेड के रूट के थ्रू एक्सपेंडिचर को बुक करना पड़ेगा। बात समझ में आई कि नहीं आई ये बात? कितने लोगों को ये बात क्लियर हो गई कि सर आप ये कहना चाह रहे हो कि अगर कंपनी ने लिखा है कि कंपनी की पॉलिसी है वो प्रीपेड में डेबिट करती है, तो हम प्रीपेड रूट के थ्रू उसको क्या लेके जाते हैं, expenditure account. This is called expenditure accounting. तो आज को मैंने आपको एक्सपेंडिचर अकाउंटिंग सिखाई, आपको प्रीवियस लेक्चर में Cost of Goods Sold और वो ट्रेडिंग अकाउंट के बीच का डिफरेंसेस बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो अब आपको इन लेक्चर्स को रिवाइज करना है। अब आपकी ड्यूटी ये होती कि इसको रिटेन कैसे रखो, और रिटेन रखने के लिए मैंने आपको क्या दिए हैं, असाइनमेंट दिए हुए हैं। अब आपके कुछ असाइनमेंट इस नोट्स में हैं जो आपने केवल पढ़ना है और इसके सॉल्यूशन मुझे भेजना। असाइनमेंट नंबर वन, और ये असाइनमेंट नंबर वन आपके लिए है, आपको नोट्स में मिल जाएगा। असाइनमेंट नंबर टू, मैंने आपको बोला था ना असाइनमेंट मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, और असाइनमेंट नंबर थ्री ये हमारे एलएमएस में आ जाएंगे। और ये गोइंग कंसर्न की थ्योरी आपको पढ़ के रखना है, कंजर्वेटिव कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको समझाया वो थ्योरी पढ़ के रखना है। तो हमारा पहला मॉड्यूल क्या होता है यहाँ पर बेसिक अकाउंटिंग का पहला मॉड्यूल, ऐसे दस मॉड्यूल है।
और इसके बेसिस पर मैं आपका मॉक टेस्ट कंडक्ट करूँगा जब तीसरा लेक्चर हो जाएगा, और एक दो लेक्चर में प्री रिकॉर्डेड डालूँगा, उसके बेसिस पर आपका एक एमसीक्यू का टेस्ट होगा जो आपने मुझे देना है। तो आप मुझे असाइनमेंट के तौर पर ईमेल पर ये भेजेंगे। छोटे से असाइनमेंट है, ज्यादा नहीं है, देख लीजिए। ये सिनेरियो लिखा है, how would you record the accrued expenses and the subsequent payment in the journal entries. उसके बाद असाइनमेंट टू है, और तीन असाइनमेंट मैं आपको दे रहा हूं। सर ये पीडीएफ कहां मिलेगी आप पूछ सकते हो, अगला क्वेश्चन आपका यही होगा। आपको एक एलएमएस दिया जाएगा, उसके अंदर होगा सुपर थर्टी फंडामेंटल, उसके अंदर नीचे पीडीएफ आ जाएगी ये। बिल्कुल इसका भी अलग से एलएमएस है जिसका नाम होगा सुपर थर्टी। मतलब एलएमएस जो आपके पास ऑलरेडी है उसी के अंदर एक नया कोर्स आपका क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा। तो आप मुझे कमिंग सैटरडे तक ये असाइनमेंट भेज दीजिए, जिसको मैं नेक्स्ट में डिस्कस करके थोड़ा सा इसका और कोई कॉन्सेप्ट अगर रहेगा, और एक दो लेक्चर में आपको प्री रिकॉर्डेड भेजूँगा, क्योंकि एक लेक्चर भेजूँगा, दो नहीं, उसको आप देख के रखना। तो अगले सेगमेंट में हम मिलेंगे किसी नए टास्क के ऊपर। तो इस तरीके से आपके एवरी वीक के असाइनमेंट्स होंगे, आपने मुझे वो भेजना है, और इन असाइनमेंट के बेसिस पे आपका एक मॉक टेस्ट होगा। और मैंने आपको पहले ही बोला, अगर आपने ये मॉक टेस्ट में पास किया तभी मैं मानूँगा कि आपकी अकाउंटिंग अच्छी हुई है। मतलब इस बार मेरा कंसेप्ट थोड़ा डिफरेंट है। इस बार मैं ये सोच रहा हूँ कि मुझे इस बात का एक्नॉलेजमेंट चाहिए कि आप सीखे हो कि नहीं। अभी, अभी जैसे क्लास में 55 स्टूडेंट बैठे हैं, तो मैं, मुझे कैसे पता कि सबको आ गया। तो मैंने ध्यान से काम किया है, हर चार या पाँच क्लास के बाद मैं आपका उन चार या पाँच क्लास के ट्वेंटी ट्वेंटी एमसीक्यू का मॉक टेस्ट ले लूँगा और एक असाइनमेंट वाला। तो अगर आप मुझे भेज देंगे तो उसको मैं चेक कर लूँगा, नहीं भेजेंगे तो वो आप क्या कर सकते हैं इसमें। आप सब इतने मेच्योर्ड हैं, नहीं भेजने पे तो मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ। चलिए, सो मिलते हैं आपसे शाम को नई क्लास में। हाँ, इसकी रिकॉर्डिंग वीडियोस आपको मिल जाएगी।